बेंटेन के अम्रिटिक्स का अलग-अलग कलर्स का अलग-अलग मतलब होता है आज हम यह जानेगे कि अम्रिटिक्स के कौन से कौन से कौलर का क्या ग्या मतलब है वीडियो को अंतक जरू देखना क्योंकि वीडियो बहुत ही ज्यादे इंफर्मेटिव होने वाला है नॉम्बर वान ग्रे कोलर विच इंडिकेट्स इनाक्टिब मोड अफ अमरिटिक्स बेंटेन क्लासिक सीरीज में जब बेन अमरिटिक्स को नहीं इस्तमाल कर रहा होता है तब बोग ग्रे कोलर का होता है gray color का मतलब है कि omretics अब inactive है और omretics में अब कोभी function नहीं हो रहा है No.2 green color which indicates active mode of omretics green color benton के omretics का popular mode है क्योंकि omretics का color जिस time green होता है बहो होता है ben का hero time green color ये depict करता है कि omretics fully charged है और active है यानि इस mode में बेन कोई भी alien form में transform हो सकता नमबर 3, red color which indicates recharge mode of omritics बेंटेन के omritics का जो time out हो जाता है तो बहुत red color का हो जाता है और red color ये depict करता है कि omritics अभी recharge हो रहा है यानि उसका user अब किसी भी alien में transform नहीं हो सकता है नमबर 4, yellow color which indicates capture mode of omritics जब बेंटेन alien force में बेन के कुछ aliens omritics से भाग जाता है तब आजमत ने omritics को capture mode पे set करके उन aliens को capture करने के लिए बेन को कहा था बेन जब इस mode का इस्तिमाल करता है तब omritics yellow color का हो जाता है यानि omritics में yellow color capture mode को depict करता है नमबर 5, blue color which indicates recalibration mode of omritics पान साल बात जो बेन फिर से omritics को पेहनता है तब बो blue color का हो जाता है और कुछ डेर पात omritics का पुरा का पुरा change ही हो जाता है इस changing process को recalibration कहा जाता है यानि blue color recalibration mode को depict करता है नमबर 6, orange color which indicates self-destruct mode of omritics omritics का orange color हां में benton secret of the omritics में देखने को मिला था जहां में ये जनने को मिलता है कि omritics गलती से SDM यानि self-destruct mode पे set हो गया था जो कि omritics के orange color को देख कर ही पता चल जाता है नमबर 7, purple color which indicates controlled or risk of temporal threat जब बेन और benton thousand hands of armageddon को destroy करने के कोशिश कर रहे थे तो अब उनके altimatrix का color purple हो गया था ये color अस्ताई खत्रा या rix को depict करता है नमबर 8, pink color which is due to under spell effect जब benton का omritics Gwen के magic spells या mana के संपर्क में आता है तब वो pink color का हो जाता है यहां में benton destroy all aliens में देखने को मिला था नमबर 9, black color which indicates stop mode of omritics omritics का color जब black हो जाता है तब omritics काम करना बंद कर देता है उसमें किसी भी तरह का कोई भी function नहीं होता है दोस्तो omritics के इस mode को आप लोगों ने कहां देखा है लिचे comment करके बताओ दोस्तो वीडियो आपको थोड़ा सा भी आच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक करना और हो सके तो हमारे चैनल को भी subscribe कर देना ची यह नेक्स ताइम